साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है ईश्वर का न्याय। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, भिक्षा लेकर लौटते हुए एक शिक्षार्थी ने मार्ग में मुर्गी और कबूतर की बातचीत सुनी। कबूतर मुर्गे से बोला, मेरा भी क्या भाग्य है, भोजन न मिले तो मैं कंकर खाकर भी पेट भर लेता हूँ, कहीं भी सीख घास आदि से घोंसला बनाकर रह लेता हूँ और मोह माया भी नहीं, बच्चे बड़े होते ही उड़ जाते हैं। ना जाने ईश्वर ने क्यों हमें इतना कमज़ोर बनाया है, जिसे देखो वो हमारा शिकार करने पर तुला रहता है, हमें पकड़कर पिंजरे में कैद कर लेता है। आकाश में रहने को जगह होती तो हम कभी पृथ्वी पर आते ही नहीं। मुर्गे ने भी जवाब दिया, मेरा भी यही दुर्भाग्य है, गंदगी से दाने चुन चुनकर मैं खा लेता हूँ। लोगों को जगाने के लिए रोज सवेरे सवेरे बेनागा बांग देता हूँ। पता नहीं ईश्वर ने हमें भी क्यों इतना कमज़ोर बनाया है, जिसे देखो वो हमें हमारे भाइयों से ही लड़ाता है, हमें कैद कर लेता है, हलाल तक कर देता है। भगवान ने हमें पंख दिए हैं, पर इतनी शक्ति दी होती कि हम आकाश में उड़ पाते तो हम कभी भी पृथ्वी पर आते ही नहीं। अब ये वार्तालाप सुनकर शिष्य ने सोचा कि ज़रूर ही भगवान ने इनके साथ अन्याय किया है। आश्रम में आकर उस शिष्य ने ये घटना अपने गुरु को बताई और कहा, गुरुवर, क्या ईश्वर ने इनके साथ अन्याय नहीं किया है? गुरु बोले, ईश्वर ने पृथ्वी पर मनुष्यों को सबसे बुद्धिमान प्राणी बनाया है, उसे गर्व ना हो जाए, इसीलिए शेष प्राणियों में गुण और अवगुण देकर मनुष्य को उनसे कुछ न कुछ सीखने का स्वभाव दिया है। वो प्रकृति और प्राणियों में संतुलन रखते हुए सृष्टि के सौंदर्य को बढ़ाएं और प्राणियों का कल्याण करें। मुर्गे और कबूतर में जो विलक्षणता भगवान ने दी है वो किसी प्राणी में ही नहीं दी है। जैसे मुर्गे जैसे छोटे प्राणी के सर पर भगवान ने जन्मजात राजमुकुट की भांति कलगी दी है, इसीलिए मुर्गे को ताम्रचूड़ भी कहते हैं। अपना संसार बनाने के लिए उसे भगवान ने पंख दिए हैं, किंतु वो पृथ्वी पर ही रहना पसंद करता है। वो आलसी हो गया है, इसीलिए वो लंबी उड़ान भूल गया है। वो भी ठीक है, पर भोजन के लिए उसने पूरी धरती पर गंदगी ही चुनी। गंदगी में व्याप्त जीवाणुओं से वो इतना प्रदूषित हो जाता है कि उसका जल्दी पतन ही इस सृष्टि के लिए अच्छा है। बुराई में से भी अच्छाई को ग्रहण करने की सीख मनुष्य को मुर्गे से ही मिली है, इसीलिए भगवान ने उसके साथ कोई अन्याय नहीं किया है। शिष्य बोला, गुरुवर, कबूतर तो बहुत ही निरीह प्राणी है, क्या उसके साथ अन्याय नहीं हुआ?
शिष्य की शंका का समाधान करते हुए गुरु बोले, पक्षियों के लिए ईश्वर ने ऊंचा स्थान खुला आकाश दिया है, फिर भी जो पक्षी पृथ्वी के आकर्षण से बंधा पृथ्वी पर ही विचरण करना पसंद करता है तो उसके ऊपर तो हर समय खतरा ही मंडराएगा। प्रकृति ने भोजन के लिए अन्न बनाया है, फिर कबूतर को कंकर खाने की जरूरत कहाँ है। कबूतर ही है जिसे आकाश में बहुत ऊंचा और दूर तक उड़ने का सामर्थ्य है, इसीलिए कबूतर को कपोत कहा जाता है। वो परिश्रम करे, उड़े, दूर तक जाए और भोजन ढूंढे। भूख में पत्थर भी अच्छे लगते हैं, ये कहावत मनुष्य ने कबूतर से ही तो सीखी है, किंतु अकर्मण्य ना बने। कंकर खाने की प्रवृत्ति से कबूतर की बुद्धि कुंद हो जाने से कबूतर डरपोक और अकर्मण्य बन गया है। ये बिल्कुल सच है कि पक्षियों में सबसे सीधा पक्षी कबूतर ही है, लेकिन इतना भी सीधा नहीं होना चाहिए कि अपनी रक्षा करने के लिए वो उड़ भी ना सके। बिल्ली का सर्वप्रिय भोजन चूहे और कबूतर है। चूहा तो फिर भी अपनी जान बचाने के लिए पूरी शक्ति से भागने की कोशिश करता है, किंतु कबूतर तो बिल्ली या खतरा देखकर आंखें बंद कर लेता है और काल का ग्रास बन जाता है। अब जो प्राणी अपनी रक्षा खुद ही ना कर सके तो उसका कोई रक्षक नहीं होता। कबूतर के पास पंख हैं, फिर भी वो उड़कर अपनी रक्षा नहीं कर सकता, तो ये उसी की गलती है। भगवान ने कबूतर के साथ भी कोई अन्याय नहीं किया है। गुरु ने शिष्य को समझाया कि भगवान तो कभी भी किसी के साथ अन्याय नहीं करते। ये तो प्राणी के खुद के कर्म होते हैं जो कि उसके लिए न्याय या अन्याय करवाते हैं। साध संगत जी, संसार में न्याय भी होता है और अन्याय भी होता है। अनेक बार अपराधी अपराध सिद्ध ना होने पर छूट भी जाता है, क्योंकि उसके साक्षी प्राप्त नहीं होते, इस कारण उसे न्यायालय भी छोड़ देता है। परंतु भगवान तो आपके हर एक कर्म का साक्षी है और स्वयं ही न्यायाधीश है, सर्वव्यापक है, चौबीस घंटे सबके साथ रहता है, इसीलिए उसे किसी अन्य साक्षी की जरूरत नहीं पड़ती और भगवान ठीक समय पर उत्तम न्याय करता है। इसीलिए भगवान के न्याय से डरें, अपराधों से बचें, अच्छे काम करें, दूसरों को सुख दें और खुद भी अच्छे से रहें। एक बार एक महात्मा जी अपने शिष्य के साथ भ्रमण पर निकले। गुरु को ज़्यादा बातें करना पसंद नहीं था, कम बोलना ही उनका स्वभाव था, परंतु गुरु का शिष्य बहुत चपल था। उसे इधर उधर की बातें सूझती, उसे दूसरों की बातों में भी बड़ा आनंद आता था। चलते हुए जब वो दोनों एक तालाब के पास से गुजरे तो उन्होंने देखा कि एक धीवर नदी में जाल डाले हुए था। शिष्य ये देखकर खड़ा हो गया और उस धीवर को अहिंसा परमो धर्म का उपदेश देने लगा। लेकिन धीवर कहाँ समझने वाला था। उसने बात टाल मटोल करनी चाहिए, पर बात जब बढ़ गई तो शिष्य और धीवर में झगड़ा शुरू हो गया। ये झगड़ा देख गुरु जो उनसे बहुत आगे बढ़ गए थे, वो लौटे और अपने शिष्य को साथ चलने को कहा। अपने शिष्य को पकड़कर गुरु ले गए।
गुरु ने शिष्य को कहा, बेटा, हम जैसे साधुओं का काम केवल समझाना है, ईश्वर ने हमें दंड देने के लिए धरती पर नहीं भेजा। तो शिष्य ने गुरु से पूछा, महाराज, जो गलत काम करेगा उसे दंड कौन देगा? शिष्य की इस बात का जवाब देते हुए गुरु ने कहा, तुम बेफिक्र रहो, दंड देने के लिए एक अलौकिक शक्ति इस दुनिया में मौजूद है जिसकी पहुंच हर जगह है, और वो शक्ति है भगवान। भगवान की दृष्टि सब तरफ है, भगवान सब जगह पहुंच जाते हैं। तुम अभी चलो, इस झगड़े में पड़ना गलत होगा। शिष्य गुरु की बात सुनकर संतुष्ट हो गया और गुरु के साथ चल दिया। इस बात के दो वर्षों के बाद एक दिन गुरु और शिष्य उसी तालाब से गुजरे। अब शिष्य दो साल पहले वाली वो धीवर वाली घटना भूल गया था। अब उन दोनों ने उसी तालाब के पास देखा कि एक सांप बहुत ही कष्ट में था और सांप को चींटियां नोच नोच कर खा रही थी। शिष्य ने जब ये देखा तो उससे रहा नहीं किया। वो सांप को चींटियों से बचाने के लिए जाने ही वाला था कि गुरु ने शिष्य का हाथ पकड़ लिया और कहने लगे, बेटा, इस सांप को अपने कर्मों का फल भोगने दो। अगर तुमने इसे अभी बचा लिया तो इसे दूसरे जन्म में ये दुख भोगने होंगे, क्योंकि कर्म का फल तो भोगना ही पड़ता है। शिष्य ने गुरु को पूछा, गुरुजी, इसने ऐसा क्या किया था जो ये इस हालत में है? गुरु बोले, ये वही धीवर है जिसे दो साल पहले तुमने मछली ना मारने का उपदेश दिया था और ये तुम्हारे साथ लड़ने लगा था। ये मछलियां ही चींटियां हैं जो इसे नोच नोच कर खा रही हैं। ये सुनते ही बड़ी ही हैरानी से शिष्य ने कहा, गुरुजी, ये तो बड़ा ही विचित्र न्याय है। गुरु ने कहा, बेटा, इसी लोक में स्वर्ग नरक के सारे दृश्य मौजूद हैं। हर पल तुम्हें भगवान के न्याय के नमूने देखने को मिल सकते हैं। चाहे तुम्हारे कर्म अच्छे हों या बुरे, फल तो तुम्हें भोगना पड़ेगा। इसीलिए श्रीमद् भगवद गीता में भगवान जी ने उपदेश देते हुए कहा है, अपने किए कर्म को हमेशा याद रखें। ये विचारते रहो कि तुमने क्या किया है, क्योंकि ये सच है कि तुमको वो भोगना होगा। जीवन का हर एक पल कीमती है, इसीलिए बुरे काम करके अपने जीवन को व्यर्थ मत करो। अपने खाते में अच्छे कर्मों की बढ़ोतरी करो, क्योंकि अच्छे कर्मों का परिणाम बहुत ही सुखद रूप से मिलता है। इसका उल्टा भी उतना ही सही है। बुरे कर्मों का फल भी एक दिन बुरे तरीके से भुगतना पड़ता है। शिष्य बोला, गुरुजी, तो क्या अगर कोई दुर्दशा में पड़ जाए तो उसे उसका कर्म मानकर हमें उसकी मदद नहीं करनी चाहिए? गुरु बोले, करनी चाहिए, जरूर करनी चाहिए। यहाँ तो मैंने तुम्हें इसलिए रोका क्योंकि मुझे तो पता था कि वो किस कर्म को भुगत रहा है। साथ ही मुझे तुमको भगवान के न्याय का नमूना दिखाना था, लेकिन अगर मैं ये सब ना जानता तो उसकी मदद ना करना मेरा पाप होता, इसीलिए तब मैं भी उसकी मदद जरूर करता।
शिष्य गुरु की बात समझ चुका था। साध संगत जी, हम चाहे इस बात पर विश्वास करें या ना करें, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि भगवान हमेशा सही न्याय करते हैं और भगवान के न्याय करने का सीधा संबंध हमारे अपने कर्मों से होता है। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.